Hello everyone, welcome to wisertutorial. आज की इस वीडियो में हम कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाले हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर इज 24 मार्च। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के पुलिस महानिदेशक कौन है? So right answer is Sanjay Kundu. इससे पहले जो पुलिस महानिदेशक थे हिमाचल प्रदेश के वो थे सीताराम मर्डी, जो कि 31 मई 2020 को रिटायर हो चुके हैं। सो अब जो करंट में न्यू डीजीपी है दो इकतीस मई 2020 के बाद वो है संजय कुंडू। ठीक है, तो नेक्स्ट है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर इज 22 मार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर इज 7 अप्रैल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर इज 1 मई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? सो राइट आंसर इज 11 जुलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर इज 8 मार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर इज 5 जून। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर इज 21 जून। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर इज 1 दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? सो राइट आंसर इज टका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश की राजधानी क्या है? Right answer is Dhaka. Next question है, चीन की मुद्रा क्या है? Right answer is yuan renminbi. Next question है, चीन की राजधानी कहाँ है? Right answer is Beijing. Next question है, ईरान की मुद्रा क्या है? Right answer is rial. Next question है, ईरान की राजधानी क्या है? Right answer is Tehran. Next question है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? So right answer is Sundarban delta Bharat में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? So right answer is Mount Everest Nepal में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? So right answer is Mahabharat. Next question है, सबसे ऊंचे जानवर का नाम क्या है? Right answer is giraffe. Next question है, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? Right answer is Mumbai. Next question है, इंडिया गेट कहाँ है? Right answer is Delhi. Next question है, पौधे की वृद्धि किस यंत्र से मापी जाती है? Right answer is crescograph. Next question है, पीने वाले पोलियो वैक्सीन की खोज किसने की? Right answer is Koprowski. Next question है, पोलियो वैक्सीन के इंजेक्शन की खोज किसने की? Right answer is Jonas Salk. Next question है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? So right answer is Alexander Graham Bell. Next question है, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? Right answer is J L Baird. Next question है, प्रकाश की गति प्रति सेकंड कितनी होती है? सो राइट आंसर इज 2,99,000 मील।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? सो राइट आंसर इज यकृत, यानी कि लीवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रक्त कितने प्रकार का होता है? सो राइट आंसर इज चार प्रकार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? सो राइट आंसर इज लोहा व प्रोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को पद व गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? सो राइट आंसर इज भारत के मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए? सो राइट आंसर इज पैंतीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? सो राइट आंसर इज बाईस, सॉरी, बारह सदस्य को। नेक्स्ट है, रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सो राइट आंसर इज 1935। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मौद्रिक नीति कौन निर्धारित करता है? Right answer is Reserve Bank. Next question है, भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? So right answer is doctor Bhimrao Ambedkar. Next question है, भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? सो राइट आंसर इज 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को कब लागू किया गया था? सो राइट आंसर इज 26 जनवरी 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लासी की लड़ाई कब हुई थी? सो राइट आंसर इज सत्रह सौ सत्तावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? सो राइट आंसर इज 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना आयोग का नया नाम क्या है? So right answer is NITI Aayog. Next question है, विश्व में सर्वाधिक खनिज तेल उत्पादक देश कौन है? सो राइट आंसर इज सोवियत संघ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी पहले पहली विदेश यात्रा किस देश में हुई? नरेंद्र मोदी की पहली विदेश यात्रा किस देश में हुई? So right answer is Bhutan. Next question है, देश का पहला डिजिटल राज्य कौन है? So right answer is Kerala. Next है, गूगल कंपनी के CEO, right answer is Sundar Pichai. So next question है, डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति कितने नंबर पर बने थे? तो डोनाल्ड ट्रंप बने थे फोर्टी फिफ्थ पोजीशन पर। सो अब जो करंट में अमेरिका के राष्ट्रपति है वो है जो बिडन, ठीक है, जो कि आपके पास फोर्टी सिक्स्थ पोजीशन पर राष्ट्रपति है। नेक्स्ट है, यूएसए के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? सो राइट आंसर इज चार साल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? सो राइट आंसर इज पंद्रह बार। नेक्स्ट है, शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य होता है? सो राइट आंसर इज ऑक्सीजन का परिवहन। सो ये थे आपके कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.